हाँ जी बेटा, आज का बेटा हमारा जो टॉपिक है residential status and tax liability. हाँ जी बेटा, इस टॉपिक में हमने क्या पढ़ना है देखो बेटा ध्यान से। सबसे पहली बात मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बता दूं, ये चैप्टर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इसमें बेटा पूरा फिफ्टीन मार्क्स का, हाँ जी बेटा फिफ्टीन मार्क्स का आपका एक क्वेश्चन कंफर्म है, आएगा ही आएगा बेटा थ्योरी का। या कई बार ऐसा हो सकता है इसमें से बेटा सिक्स मार्क्स का कई बार न्यूमेरिकल आ जाता है और साथ में बेटा इसके साथ नाइन की थ्योरी, ऐसा भी कई बार एग्जाम में देखने को आया है। न्यूमेरिकल और थ्योरी बेटा इसमें मिक्स क्वेश्चन आ जाता है और बिल्कुल सिंपल टॉपिक है। हाँ जी बेटा देखो, इस टॉपिक को बेटा स्टार्ट करने से पहले जो लास्ट टॉपिक में लास्ट टॉपिक में मैंने बेटा एक बात बताई थी आपको। जैसे मान लो बेटा ये कोई असेसी है, एक असेसी ले रहा हूं मैं, मिस्टर एक्स। ध्यान से समझना बेटा सारी बातें। ये एक बेटा असेसी है मिस्टर एक्स। हाँ जी बेटा, असेसी, असेसी का मतलब बेटा क्या होता है? करदाता। करदाता वैसे कोई भी हो सकता है, कोई इंडिविजुअल भी हो सकता है, कोई फर्म भी हो सकती है, एच यू एफ भी हो सकता है, ए ओ पी भी हो सकता है, कंपनी भी हो सकती है। बट मैं यहाँ एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के तौर पे बेटा मैं ले रहा हूँ मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स कोई असेसी है। लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा कि किसी भी असेसी को जो टैक्स पे करना होता है, इनकम टैक्स जो कैलकुलेशन की जाती है, इनकम टैक्स बेटा किसी भी करदाता के लिए जो कैलकुलेट किया जाता है वो कौन सी इनकम पे कैलकुलेट किया जाता है? सभी बच्चे चैट बॉक्स में लिखो। कोई भी असेसी अगर उसकी इनकम पे बेटा टैक्स कैलकुलेट करना हो तो कौन सी इनकम पे कैलकुलेट होगा?
हाँ जी बेटा, मैं बात कर रहा हूँ बेटा ग्रॉस टोटल इनकम या टोटल इनकम किस पे टैक्स कैलकुलेट होता है? हाँ जी, वेरी गुड, वर्षा का रिप्लाई आ गया टोटल इनकम। हाँ जी बेटा, tax is charged on total income. हाँ जी, टैक्स बेटा टोटल इनकम पे चार्ज होता है। टोटल इनकम बेटा कैसे कैलकुलेट करते हैं, टोटल इनकम कैसे कैलकुलेट की जाती है, उसके लिए मैंने आपको बताया था। पहले हमें फाइव हेड्स की इनकम निकालनी होती है। फाइव हेड्स कौन कौन से? Income from salary, income from salary, income from house property, income from PGBP, profits and gain of business and profession, uh, profits and gains of business and profession, then capital gain, and the last is income from other sources. हाँ जी बेटा, इसको बेटा हम बोलते हैं GTI, gross total income. इन पांचों हेड के टोटल को बेटा क्या बोलते हैं? Gross total income. Gross total income में से less deductions, deductions under section 80C to 80U, ये बेटा हमने माइनस कर दी तो ये हमारी क्या आ जाएगी? Total income. टोटल इनकम जिसको हम राउंड फिगर में कन्वर्ट करते हैं टेन के मल्टीपल में। टोटल फिगर, टोटल इनकम बेटा जो ली जाती है वो always in the multiple of ten. चल हाँ जी बेटा, अब ध्यान से सुनना बेटा जो बात मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ। ये जो फाइव हेड्स की इनकम है बेटा, salary, house property, business and profession, capital gain, other sources, in five head से जो भी करदाता, हमने करदाता लिया था मिस्टर एक्स, इन पांचों हेड की बेटा जो इनकम है वो भी बेटा दो तरह की हो सकती है। इन पांचों हेड से होने वाली इनकम वो भी बेटा दो तरह की हो सकती है। हाँ जी बेटा, फर्स्ट वो इनकम बेटा या तो इंडिया में कमाई गई हो, इंडिया में इंडियन इनकम, या बेटा वो इनकम हो सकती है फॉरेन इनकम। हाँ जी बेटा, जैसे मिस्टर एक्स का हमने एग्जांपल लिया, तो मिस्टर एक्स बेटा जो सैलरी है, मान लो मिस्टर एक्स जॉब कर रहा है, जॉब करने से बेटा उसको क्या मिल रही है, सैलरी। उसको अपने बॉस से या अपने, अपने एम्प्लॉयर से सैलरी रिसीव कर रहा है वो। तो वो बेटा जो जॉब कर रहा है, हो सकता है वो जॉब इंडिया में कर रहा हो, अगर वो इंडिया में कर रहा होगा तो वो उसकी इंडियन इनकम है। अगर वो बेटा जॉब कर रहा है यूएसए में, ठीक है जी, तो वो उसकी फॉरेन इनकम है। ऐसे ही बेटा हाउस प्रॉपर्टी, हाँ जी बेटा हाउस प्रॉपर्टी, अगर मान लो बेटा मैंने कोई मकान किराए पे दिया हुआ है और वो मकान इंडिया में है, तो उससे होने वाली इनकम बेटा कैसी होगी, इंडियन इनकम। यदि कोई मकान मेरा सपोज करो बेटा इंग्लैंड में है और इंग्लैंड में वही मकान रेंट पे दिया हुआ है, तो वहाँ से बेटा जो मैं किराया रिसीव कर रहा हूँ वो मेरी कैसी इनकम है, फॉरेन इनकम है। ठीक है जी। तो कहने का मतलब ये है, ये जितने भी बेटा हेड बताए हैं, salary head, house property, business and profession, capital gain और अदर सोर्सेज, इन सभी हेड से होने वाली इनकम या इन सभी सोर्सेज, सोर्सेज से होने वाली इनकम वो बेटा इंडिया, इंडिया के अंदर भी अर्न की जा सकती है और इंडिया के बाहर। यदि इंडिया के अंदर अर्न की गई है तो उसको इंडियन इनकम बोल रहे हैं अभी, और यदि वो इंडिया के बाहर अर्न की गई है तो उसको बेटा क्या बोलेंगे, फॉरेन इनकम। अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि एक असेसी जो हमने लिया मिस्टर एक्स, क्या मिस्टर एक्स केवल इंडियन इनकम पे टैक्स देगा या फॉरेन इनकम पे टैक्स देगा या दोनों पे देगा? Whether an assessee is liable to pay tax only on Indian income or whether an assessee is liable to pay tax on foreign income or whether he is liable to pay tax on both income. तो हाँ, सभी बच्चों का रिप्लाई आ रहा है बोथ पे। हाँ जी बेटा, अब ध्यान से सुनना, इस बात का जो आंसर है, इस बात का आंसर वो इस चैप्टर के अंदर छिपा हुआ है। जो चैप्टर हमने आज करना है, residential status and tax liability, इसके अंदर हम यही पढ़ने वाले हैं। इसके अंदर बेटा हम यही पढ़ेंगे, इंडियन इनकम कब टैक्सेबल होती है, फॉरेन इनकम कब टैक्सेबल होती है, फॉरेन इनकम कब एग्जम्प्ट होती है, ये सारी बातें हम इसी चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है बेटा, तो इस चैप्टर का जो मेन मोटिव है वो यही है, Indian income, foreign income, which is taxable, whether both are taxable. और तो इसके लिए बेटा हमें क्या सीखना पड़ेगा, Residential status.
हमें सीखना पड़ेगा कि किसी भी असेसी की इनकम निकालने से पहले सबसे पहला स्टेप ही बेटा यही होता है, किसी भी असेसी की टोटल इनकम कैलकुलेट करने से पहले उसका Residential Status, उसकी निवासीय स्थिति डिटरमाइन करना जरूरी है। पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि मिस्टर एक्स किस कैटेगरी में आता है। मिस्टर एक्स का Residential Status हमें देखना पड़ेगा। इन सभी हेड्स की इनकम बेटा बाद में निकलेगी, पहले आपको Residential Status डिटरमाइन करना पड़ेगा, whether Mister X is resident, whether Mister X is non resident. हमें चेक करना पड़ेगा कि वो रेजिडेंट की कैटेगरी में आता है या नॉन रेजिडेंट की कैटेगरी में आता है। उसके बाद ही बेटा हम उसकी इनकम्स कैलकुलेट करेंगे। तो पहले हमें ये सीखना है कि ये रेजिडेंट कैसे क्या देखते हैं, नॉन रेजिडेंट कैसे कैलकुलेशन, ये सारी कैलकुलेशन या डिटर्मिनेशन ऑफ Residential Status कैसे किया जाता है। ठीक है बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। एक बार बेटा इसको रीड कर लेना, ये मैं डिलीट कर रहा हूँ बेटा, आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। इसका बेटा स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं। हाँ जी बच्चों, इसको रीड कर लो बेटा एक बार, ये सारी बातें मैंने बता दी हैं। Under Income Tax Act, various sources of income have been broadly divided into five parts, which are known as five heads of income. These five heads are income from salary, income from house property, profits and gains of business and profession, capital gain and other sources. Income from all the above sources may be Indian income earned in India or foreign income earned outside India. Now the question arises whether a person is liable to pay tax on Indian income or foreign income or both. The answer to this question depends upon one most important factor, residential status of assessee. इसको बेटा हिंदी में क्या बोलते हैं? Residential Status को हिंदी में क्या बोलते हैं? असेसी तो हो गया करदाता, रेजिडेंशियल बेटा निवासीय, करदाता की निवासीय स्थिति। हाँ जी बेटा, क्लियर है यहाँ तक? चलो जी आगे बढ़ते हैं बेटा।
अब बच्चों ध्यान से सुनना, Residential Status कैसे डिटरमाइन किया जाता है, किसी भी असेसी की निवासीय स्थिति कैसे निर्धारित की जाती है। उससे पहले हमें दो टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। एक टर्म होती है बेटा नागरिकता, Citizenship, और एक टर्म होती है Residential Status, निवासीय स्थिति। दोनों में बेटा क्या फ़र्क है? किसी भी करदाता की निवासीय स्थिति या किसी भी करदाता की नागरिकता, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है, तो पहले उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं थोड़ा सा। हाँ जी, सबसे पहले Citizenship, किसी भी व्यक्ति की नागरिकता। मान लेते हैं बेटा मुझे ये मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स को लेकर हम बात कर रहे हैं नागरिकता के बारे में और एक बेटा बात कर रहे हैं निवासी स्थिति। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ Citizenship की, फिर बेटा मैं बात करूंगा निवासी स्थिति। नागरिकता का बेटा जो संबंध होता है वो प्लेस ऑफ बर्थ के साथ होता है generally. Citizenship depends upon the place of birth. यदि कोई व्यक्ति इंडिया में पैदा हुआ है तो वो इंडिया का सिटीजन है, यदि कोई व्यक्ति फ्रांस में पैदा हुआ है तो फ्रांस का सिटीजन है, यदि कोई व्यक्ति यूएसए में पैदा हुआ है तो यूएसए का सिटीजन है। तो Citizenship का संबंध नॉर्मली किसके साथ होता है? प्लेस ऑफ बर्थ के साथ। ठीक है। दूसरी बात, Residential Status का संबंध, Residential Status का संबंध बेटा किसके साथ होता है? Period of stay. Residential status का संबंध, किसी भी व्यक्ति की निवासीय स्थिति का संबंध उसके बर्थ प्लेस के साथ नहीं है। उसका संबंध है कि वो व्यक्ति इंडिया में या किसी भी कंट्री में कितने दिन उसका स्टे रहा। हाँ जी बेटा, हमें उसके डेज काउंट करने पड़ेंगे कि उस व्यक्ति का प्रीवियस ईयर के अंदर इंडिया में कितने दिन का स्टे था, कितने दिन वो रहा। ठीक है। या फिर बेटा वो किस पे डिपेंड करता है? Management and control. उस व्यक्ति का जो बिजनेस है, उस कंपनी का जो बिजनेस है, वो बिजनेस उसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ से हो रहा है? मैनेजमेंट एंड कंट्रोल इंडिया से हो रहा है या इंडिया के बाहर हो रहा है? जनरली जो पीरियड ऑफ स्टे देखते हैं वो हम इंडिविजुअल के लिए देखते हैं, इंडिविजुअल और एचयूएफ में। इंडिविजुअल और एचयूएफ में बेटा हमें पीरियड ऑफ स्टे से डिसाइड करना पड़ेगा। और residential status management and control बेटा कब देखते हैं? मैनेजमेंट एंड कंट्रोल देखते हैं in case of firm, in case of company, in case of AOP, in case of BOI.
यदि किसी व्यक्ति की, जैसे यहाँ पे हमने मिस्टर एक्स लिया, तो मिस्टर एक्स की Residential Status देखने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा period of stay in the country. Mister X का प्रीवियस ईयर के अंदर गत वर्ष में इंडिया में वो कितने दिन रहा, ठीक है। तो अब आगे रूल्स पढ़ेंगे हम अभी, तो अभी सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है, नागरिकता का संबंध बेटा किससे होता है? जन्म स्थान के साथ, प्लेस ऑफ बर्थ। और निवासीय स्थिति का संबंध किसके साथ होता है? Period of stay. ये फर्स्ट हो गया। सेकंड, किसी भी व्यक्ति की जो नागरिकता है बेटा, नागरिकता जो डिटरमाइन की जाती है, निश्चित की जाती है, वो संविधान के द्वारा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अगर मुझे अपनी नागरिकता डिसाइड करवानी है कि मैं कौन से देश का नागरिक हूँ, तो वो बेटा किसके द्वारा निश्चित की जाएगी? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है जी, भारतीय संविधान। और Residential Status, किसी भी व्यक्ति की जो निवासीय स्थिति है, निवासीय स्थिति बेटा कौन निर्धारित करता है? Income tax act. Income tax act के बेटा कुछ रूल्स हैं, वो रूल्स हमें स्टडी करने पड़ेंगे और उन रूल्स को स्टडी करने के बाद हम ये बता पाएंगे कि मिस्टर एक्स रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। तो इसका मतलब मिस्टर एक्स की निवासीय स्थिति का निर्धारण कौन करेगा? Income tax act 1961। तो आज बेटा हमने उसी के रूल्स पढ़ने हैं, इसी एक्ट के रूल पढ़ने हैं, जिसके आधार पर हम बेटा ये बता पाएंगे कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो इंडिविजुअल है, चाहे एचयूएफ है, चाहे फर्म है, चाहे कंपनी है, चाहे एओपी बीओआई है, वो कौन सी कैटेगरी में लाई करेगा। तीसरी बात, Citizenship do not change frequently. हाँ जी बेटा, सिटीजनशिप जो नागरिकता है, नागरिकता बेटा रोज रोज चेंज नहीं होती, नागरिकता बेटा फ्रीक्वेंटली बार बार चेंज नहीं होती। नागरिकता का संबंध बेटा मैंने किससे बताया था? प्लेस ऑफ बर्थ के साथ। तो जब प्लेस ऑफ बर्थ, किसी भी एक व्यक्ति का बर्थ कई जगह पे बेटा कैसे हो सकता है, बर्थ प्लेस तो उसका एक ही रहा होगा, तो नागरिकता जो है जनरली चेंज नहीं होती। हाँ, यदि कोई व्यक्ति जॉब करने के पर्पज से, मान लो बेटा मेरी यूएसए में जॉब लग गई और मैं वहाँ की नागरिकता लेना चाहता हूँ, मैं भारत की नागरिकता छोड़ के वहाँ की नागरिकता लेना चाहता हूँ, तो उसके लिए कुछ ऑफिशियल जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो उस कंट्री की जो मुझे कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं वो फुलफिल करनी होंगी, तो उसके बाद मैं वहाँ की नागरिकता भी ले सकता हूँ, ठीक है। तो बट हम ये नहीं कह सकते कि नागरिकता बार बार चेंज होती है। नागरिकता जो है बेटा डू नॉट चेंज फ्रीक्वेंटली, ठीक है। जबकि निवासीय स्थिति बेटा ईयर टू ईयर चेंज हो सकती है, निवासीय स्थिति ईयर टू ईयर चेंज हो सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल जो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स हो सकता है, हाँ जी बेटा, इस 2009-10 में, इस प्रीवियस ईयर में हो सकता है वो रेजिडेंट की कैटेगरी में रहा हो, हो सकता है वो 11-12 में वही मिस्टर एक्स नॉन रेजिडेंट में आ जाए।
एक व्यक्ति जो पहले रेजिडेंट था वही व्यक्ति बाद में बेटा नॉन रेजिडेंट बन सकता है, अगले साल फिर वो रेजिडेंट बन सकता है, फिर नॉन रेजिडेंट, यानी कि कहने का मतलब उसकी जो निवासी स्थिति है हर साल बेटा चेंज हो सकती है। निवासी स्थिति may change from year to year. हाँ जी, नेक्स्ट है नागरिकता की जरूरत बेटा कब पड़ती है? नागरिकता जनरली कब देखी जाती है? नागरिकता देखी जाती है required at the time of applying for job. हाँ जी बेटा, जब आपको जॉब लेनी होती है, जॉब के लिए बेटा जब आप अप्लाई करते हैं तो उसके अंदर बेटा आपसे पूछा जाता है कि आप कौन से देश के नागरिक हैं। हमारी कंट्री के अंदर, इंडिया के अंदर बहुत सारी जॉब्स ऐसी हैं जिसमें भारत के नागरिकताओं को प्राथमिकता दी जाती है। ठीक है जी, बहुत सारी जॉब्स ऐसी हैं जिन पदों पर किसी फॉरेनर की फॉरेनर की नियुक्ति नहीं की जा सकती। जैसे for example head of armed forces. हाँ जी बेटा, हेड ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, अगर आपको बेटा आर्म्ड फोर्सेस का हेड बनना है, आर्म्ड फोर्सेस का मतलब आपको पता है, ठीक है बेटा, अगर आप आर्म्ड फोर्सेस के अंदर हेड बनना चाहते हैं, जैसे अपने इंडिया का, हाँ जी बेटा कौन है अपने इंडिया की जो तीनों सेनाएं हैं, आर्म्ड फोर्सेस, जो उनका हेड कौन है बेटा इस टाइम? हाँ जी बेटा, मेरे ख्याल से विपिन रावत है, विपिन रावत जो इस टाइम जो भारत की जो सेना है आर्म्ड फोर्सेस, उनका जो हेड है। तो भारत की जो सेना है उसका जो हेड है वो बेटा विपिन रावत जो है वो कोई फॉरेनर नहीं हो सकता। ऐसी बहुत सारी जॉब्स हैं। ऐसे ही बेटा कोई डिप्लोमेट है, राजनयिक, अम्बेसडर, राजदूत, भारत जो राजदूत होते हैं, राजदूत बेटा कोई भी फॉरेनर नहीं हो सकता। कोई भी जो राजदूत है जो हमारी गवर्नमेंट ने किसी दूसरी कंट्री में भेजा है वहाँ पर सेवाएं देने के लिए, वो बेटा हमारी कंट्री का ही नागरिक होना चाहिए, डिप्लोमेट। ऐसे ही बेटा आपने जो पासपोर्ट, पासपोर्ट के टाइम पे आपकी Citizenship देखी जाएगी। ऐसे ही आपकी वोटिंग राइट, वोटिंग राइट अगर हमारे को आपको वोट बनवाना है बेटा, वोटिंग राइट हासिल करना है, तो उस केस में भी आपकी नागरिकता काम आती है, वहाँ निवासी स्थिति काम नहीं आती। तो नागरिकता कहाँ कहाँ देखी जाती है? जॉब्स के लिए अप्लाई करते समय, जॉब्स भी सारी नहीं, मान लीजिए किसी कंपनी में जॉब करनी है तो कंपनी में हो सकता है किसी को भी ले लिया जाए बेटा। कंपनी के अंदर आपको जॉब करनी है तो चाहे आप भारत के नागरिक हो चाहे विदेशी नागरिक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट कुछ जॉब्स ऐसी हैं जहां पर केवल भारतीय नागरिकों की नियुक्ति की जाती है। ठीक है जी।
इसके अलावा पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना है, अगर आपको वोटिंग कार्ड बनवाना है या डिप्लोमेट कोई राजनयिक बनना है आपने, आपने एम्बेसडर बनना है भारत, तो वहाँ पर आपका भारत का नागरिक होना जरूरी है। हाँ जी बेटा, जबकि Residential Status, Residential Status निवासी स्थिति का संबंध बेटा किससे है? हाँ जी बेटा, ये इसकी जरूरत कब पड़ती है? Required for, for the purpose of calculating total income, किसी भी व्यक्ति की कुल आय, टैक्सेबल इनकम निकालते समय, एंड फाइलिंग आईटीआर। आईटीआर का मतलब इनकम टैक्स रिटर्न। आईटीआर की फुल फॉर्म होती है बेटा इनकम टैक्स रिटर्न। किसी भी व्यक्ति की आईटीआर भरते समय या उसकी टोटल इनकम निर्धारित करते समय बेटा किस चीज की जरूरत पड़ेगी? Residential Status की। चलो जी नेक्स्ट, नागरिकता। बेटा नागरिकता जो वर्ड है वो सिर्फ इंडिविजुअल के लिए बना है। नागरिकता वर्ड इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब मेल फीमेल, जबकि residential status, residential status individual के अलावा सभी पर्सन के लिए है। निवासी स्थिति, स्थिति बेटा जो निर्धारित की जाती है वो सभी व्यक्तियों के लिए। सभी व्यक्तियों का मतलब इंडिविजुअल का भी Residential Status देखा जाता है, एचयूएफ का भी देखा जाता है, कंपनी का भी देखा जाता है, एओपी, बीओआई, इन सभी का Residential Status देखा जाएगा। निवासी स्थिति बेटा सभी के लिए डिटरमाइन की जाती है, जबकि Citizenship, Citizenship का संबंध सिर्फ इंडिविजुअल से है। किसी भी कंपनी की हम नागरिकता नहीं निकाल सकते, कंपनी नागरिक है या नहीं है ऐसा नहीं देखते। एक फर्म, एक पार्टनरशिप फर्म की नागरिकता, हाँ जी बेटा, ऐसा वर्ड कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। पार्टनरशिप फर्म का Residential Status तो हो सकता है, बीओआई का Residential Status, एचयूएफ का Residential Status, इंडिविजुअल का Residential Status, बट नागरिकता बेटा सिर्फ और सिर्फ किसकी होती है? इंडिविजुअल की। हाँ जी बेटा, यहाँ तक बेटा बताओ, सभी बच्चे रिप्लाई करो चैट बॉक्स में। Citizenship और, हाँ जी बेटा क्लियर है ये दोनों टर्म? हाँ जी, रितिका का आंसर आ गया यस सर, पूजा का आ गया जी, सुमित का आ गया, मोना वेरी गुड, शुभम का आ गया, प्रीति, अंजलि, साक्षी, सपना वेरी गुड। हाँ जी बहुत अच्छे, पूनम का भी रिप्लाई आ गया जी। चलो बेटा आगे बढ़े। हाँ जी बेटा आगे बढ़ते हैं हम। तो अभी तक बेटा हमने दो टर्म्स कर ली हैं, नागरिकता और निवासीय स्थिति। इसका बेटा स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट से, ताकि मैं आगे मूव कर सकूं। हाँ जी बेटा, अब बेटा हम जो चर्चा करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ निवासीय स्थिति के बारे में, ध्यान से सुनना। अब मैं नागरिकता के बारे में बात नहीं करूंगा, सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में बात करूंगा, निवासीय स्थिति के बारे में। तो आइए आगे चलते हैं।
हाँ जी बेटा, जरा इसको रीड करते हैं। Residential status means the status of an assessee. Residential status means the status of an assessee as resident और नॉन रेजिडेंट। Residential status में बेटा क्या देखा जाता है कि एक करदाता रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, निवासी है या अनिवासी है। हाँ जी बेटा, आगे पढ़ते हैं। विच डिपेंड्स अपॉन, अब निवासी या अनिवासी किस चीज पर निर्भर करता है? Which depends upon the period of stay, which depends upon the period of stay in the country. हाँ जी बेटा, एक तो बेटा period of stay in the country during the previous year, during the previous year. हाँ जी, and in some cases, in some cases it depends upon management and control. कुछ केसेस में बेटा ये मैनेजमेंट एंड कंट्रोल पे भी डिपेंड करता है। जैसे कंपनी के केस में पीरियड ऑफ स्टे इंडिविजुअल में देखना होता है और एच यू एफ में देखना होता है पीरियड ऑफ स्टे। और मैनेजमेंट एंड कंट्रोल बेटा कहाँ कहाँ देखना होता है? फर्म के केस में, ए ओ पी के केस में, बी ओ आई के केस में, कंपनी के केस में। इन सभी केसेस में हम मैनेजमेंट एंड कंट्रोल देखते हैं। ठीक है। According to section five, section five बेटा क्या कहता है? सेक्शन फाइव कहता है टोटल इनकम ऑफ असेसी, किसी भी व्यक्ति की कुल आय, टोटल इनकम, असेसी का मतलब करदाता, शैल बी कैलकुलेटेड, उसको कैलकुलेट किया जाएगा on the basis of residential status. बिना Residential Status कैलकुलेट किए आप किसी भी करदाता की टोटल इनकम कैलकुलेट कर ही नहीं सकते। सबसे पहला पॉइंट यही होता है, अगर कोई व्यक्ति कहता है कि मुझे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाके टैक्स भरना है, मुझे अपनी टोटल इनकम कैलकुलेट करवानी है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट सबसे पहला सवाल उससे पूछेगा Residential Status बताइए अपना, Residential Status आप किस कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद ही बेटा सारी कार्यवाही शुरू होगी। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इंपॉर्टेंट जो थिंग है that is residential status. The citizenship of assessee does not matter. हाँ जी बेटा, व्यक्ति की नागरिकता, करदाता की जो नागरिकता है that is not important. Total income निकालते समय बेटा सिर्फ किस चीज की इंपॉर्टेंस है? Residential Status की। नागरिकता का बेटा कोई लेना देना नहीं है टोटल इनकम के साथ या Tax Liability के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी बेटा, देखो बेटा आगे क्या कहता है। कुछ एक पॉइंट्स बेटा आपको ध्यान रखने हैं इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले। हम कुछ पॉइंट्स जो आपको ऑलवेज पता होने चाहिए। Total income of an assessee can not be determined without knowing his residential status. ये हम कर चुके हैं। किसी भी करदाता की टोटल इनकम बिना उसकी निवासीय स्थिति निर्धारित किए कभी भी कैलकुलेट नहीं की जा सकती। Second point, residential status is determined for every person. Every person का मतलब for every individual, for HUF, for firm, for company, for AOP, for BOI. Residential status बेटा सभी के लिए देखना, देखा जाता है। For each previous year independently. Her previous year का बेटा अलग अलग होगा। जैसे आपका प्रीवियस ईयर इस टाइम क्या चल रहा है, जरा चैट बॉक्स में बच्चे लिखो, आपका प्रीवियस ईयर क्या है बेटा, आपका प्रीवियस ईयर बेटा लिखो फटाफट से। हाँ उन्नीस बीस, वेरी गुड। आपका प्रीवियस ईयर है उन्नीस बीस। हाँ जी बेटा ध्यान से सुनना, उन्नीस बीस का Residential Status अलग निकाला जाएगा, बीस इक्कीस का Residential Status अलग, अलग निकलेगा, अठारह उन्नीस का बेटा अलग निकलेगा। हर साल का बेटा Residential Status अलग अलग कैलकुलेट करना जरूरी है। ऐसा हो सकता है अठारह उन्नीस में कोई व्यक्ति रेजिडेंट हो और उन्नीस बीस में वही व्यक्ति बेटा कौन सी कैटेगरी में आ जाए, नॉन रेजिडेंट। बीस इक्कीस में फिर वो रेजिडेंट हो जाए, ऐसा हो सकता है। तो कहने का मतलब किसी भी प्रीवियस ईयर की टोटल इनकम कैलकुलेट करने से पहले उसका Residential Status डिटरमाइन करना जरूरी है और हर एक प्रीवियस ईयर का Residential Status हर साल बेटा कैलकुलेट करना पड़ेगा आपको। ठीक है जी, इसीलिए लिखा हुआ है residential status is determined for every person for each previous year independently. चलो जी आगे बढ़ते हैं। थर्ड पॉइंट बेटा पढ़ो। थर्ड पॉइंट में क्या कहता है, a person cannot have different residential status for the different sources of income in the same previous year. हाँ जी बेटा देखो, ऐसा बेटा कभी भी नहीं हो सकता। सपोज करो, हाँ जी बेटा, हमारे सैलरी की इनकम है, एक पर्सन है मिस्टर एक्स, उसकी सैलरी हेड, सैलरी हेड की जो इनकम है और दूसरी हाउस प्रॉपर्टी हेड की इनकम है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि सैलरी हेड के लिए तो वो व्यक्ति रेजिडेंट हो और हाउस प्रॉपर्टी हेड के लिए वो व्यक्ति नॉन रेजिडेंट हो। Residential status बेटा सेम रहेगा हमेशा for all sources of income. जितने भी सोर्सेज हैं, चाहे वो सैलरी है, चाहे हाउस प्रॉपर्टी है, चाहे कैपिटल गेन है, चाहे बिजनेस एंड प्रोफेशन है, चाहे अदर सोर्सेज, सभी के लिए Residential Status एक ही होगा। हम ऐसा कभी भी नहीं कहेंगे कि सैलरी हेड के लिए तो ये व्यक्ति रेजिडेंट है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम के लिए नॉन रेजिडेंट है, कैपिटल गेन के लिए रेजिडेंट, ऐसा नहीं होगा। Residential status जो एप्लीकेबल होता है वो सभी सोर्सेज की इनकम पे, जितने भी बेटा हमारे आय के साधन हैं, सभी सोर्सेज के लिए Residential Status अलग-अलग नहीं हो सकता। सभी सोर्सेज का Residential Status बेटा एक ही होता है हमेशा, एक साल के लिए, एक प्रीवियस ईयर के लिए। अगले साल तो चेंज हो सकता है, बट अगले साल भी ध्यान रखना, अगले साल जितने साधनों से इनकम होगी उसका Residential Status फिर सेम रहेगा। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि एक हेड के लिए Residential Status कुछ हो और दूसरे हेड की इनकम के लिए Residential Status कुछ और हो। चलो जी आगे बढ़ते हैं बेटा, ये हमारा थर्ड पॉइंट हो गया। फोर्थ पॉइंट पे बेटा आ जाओ। हाँ जी बेटा, फोर्थ पॉइंट बेटा क्या कहता है, the onus to prove. हाँ जी, ओन्स होता है बेटा भार, ओन्स को हिंदी में बोलते हैं भार। Residential Status को प्रूव करने का बर्डन, बर्डन कह सकते हो, ओन्स का मतलब बर्डन या जिम्मेवारी। Residential Status को प्रूव करने की जिम्मेवारी किसके ऊपर है? क्या प्रूव इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करेगा या करदाता को प्रूव करना होता है? एक व्यक्ति, हाँ जी बेटा ध्यान से सुनो, एक व्यक्ति रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट, रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट का जो प्रूव है, बर्डन, प्रूव करने का बर्डन वो असेसी पे होता है हमेशा। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पे बर्डन नहीं होता। Residential Status प्रूव करने का बर्डन हमेशा करदाता के ऊपर होता है। करदाता प्रूव करेगा कि मैं रेजिडेंट हूँ या नॉन रेजिडेंट हूँ। ठीक है बेटा। अच्छा, और लास्ट क्या कहता है, dual residential status is possible. ऐसा बेटा हो सकता है एक व्यक्ति इंडिया में तो रेजिडेंट हो और उसी साल में वो यूएसए में नॉन रेजिडेंट हो। एक व्यक्ति एक से अधिक कंट्रीज में, हाँ जी बेटा, उसका Residential Status अलग अलग हो सकता है। इंडिया में तो कोई रेजिडेंट है बट इंग्लैंड में नॉन रेजिडेंट है, सेम प्रीवियस ईयर में। ठीक है, तो ड्यूल का मतलब Residential Status बेटा डबल, अलग अलग कंट्री का अलग अलग हो सकता है। लॉग इन कर लेना बेटा, क्लास बंद होने वाली है, री लॉग इन कर लेना। इसका स्क्रीन।